Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूँ, देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक के ऊपर नज़र क्या स्मार्ट मनी की दिख रही है। तो चलिए देखते हैं share at the rate one one six only और समझने की कोशिश करते हैं। पिछली बार जब करेक्शन रिजॉल्व हुआ था तो सीधे 90 से 130, हमने तो 30% की एक्सपेक्टेशन रखी थी, लेकिन जबरदस्त रैली इसने दी। बट पिछला करेक्शन जो था वो तो रिजॉल्व हो गया, लेकिन अभी का करेक्शन काफी लंबा टाइम हो गया। इस करेक्शन को समझते हैं बहुत डिटेल में। देखिए जितनी भी वीडियो हम आपके लिए क्रिएट करते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट लर्निंग पर्सपेक्टिव से अगर आप देखने की कोशिश करोगे, समझने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन इनको टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह लोगे तो फिर, फिर तो बात अलग ही है। मैं आपको यही कहूंगा, समझिए, प्रैक्टिस कीजिए, रिस्क को मैनेज करना आपकी टॉप प्रायोरिटी है। इसीलिए हम स्टॉक में काफ़ी डिटेल में जाके अलग-अलग टाइम फ्रेम्स के साथ आपको चीज़ें बताने की कोशिश करते हैं। और आपको यही कहूंगा, प्रैक्टिस करते रहिए, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में खुद ही तो अवेयर हो हो और लोगों को भी अवेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल, फैमिली सर्कल में, क्योंकि stock market investment are subject to market risk. आपका पहला गोल होना चाहिए रिस्क मैनेजमेंट के बारे में समझने का और रिस्क को मैनेज करने का। अब सीधे आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। कमेंट आया था हमारे पास एबी कैपिटल के ब्रेकआउट के ऊपर, क्योंकि एबी कैपिटल हम ट्रैक करते हैं तो इसीलिए यहाँ पे वीडियो क्रिएट कर रहे हैं एबी कैपिटल का, यानी कि Aditya Birla capital. 28,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, प्राइस 116 का है, पी रेशियो भी आप देखोगे बहुत ही बेहतरीन, और प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ सब बढ़िया है कंपनी के ऊपर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इंपॉर्टेंट एबी कैपिटल को अगर मैं देखूं तो जो पिछला करेक्शन आया था उसको समझने की कोशिश कीजिए और करंट करेक्शन को फिर समझते हैं। देखिए लास्ट टाइम जब करेक्शन रिजॉल्व हुआ था ना, मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा और बार-बार आपको कहता हूं कि हमेशा इंपल्स और करेक्शन को समझने की कोशिश कीजिए। जब लास्ट करेक्शन इन एरियाज में रिजॉल्व हुआ था तो हमने यहाँ पे जब आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था उसके बाद इसने हमने तो इस एरिया तक समझा था ये यहाँ तक जाने की कोशिश करेगा, लेकिन नहीं, स्मार्ट मनी इसको थोड़ा और ऊपर लेके गया और ये 140 तक गया था। फिर से उसके बाद अगर आप देखोगे तो खाली क्या है, विक्स विक्स का ही फॉर्मेशन मंथली पे देखने को मिल रहा है। लेकिन ये महीना बहुत इंपॉर्टेंट और आपको लग रहा है, आपको दिख रहा है क्लियरली, देखिए चार्ट में जो एक ये लाइन थी अब हाइज को टच करते हुए वो लाइन क्रॉस होती हुई नजर आ रही है। इतनी जबरदस्त कैंडल के बाद आपको कह वाह, पिछले महीने बढ़िया वॉल्यूम भी दिखा और इस महीने ये ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है।
तो चलिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं है अब समझ गए होंगे वीडियो क्यों आपके सामने आया। और मैं कहूँगा धन्यवाद कीजिए उनका जिन्होंने ये कमेंट किया और हमारी नज़र भी इस पे पड़ी और आपके लिए हम वीडियो क्रिएट कर रहे हैं। तो इसी तरीके से आप भी जो स्टॉक अगर वीडियोज किसी के क्रिएट करने आपको अच्छे लग रहे हैं और उसमें वो बेहतरीन स्टॉक है और काम का स्टॉक है तो डेफिनेटली हम उनके वीडियोज क्रिएट करते हैं। लेकिन अपना व्यू पॉइंट आप जरूर सोचिए उसमें कि जैसे इन्होंने क्लियर कट सिंगल लाइन में लिखा है कि भाई ब्रेकआउट, ब्रेकआउट कहते ही समझ जाओगे आप कि भाई मंथली का जो बहुत बड़ी करेक्शन चल रही थी, अगर मैं कहूंगा अप्रैल 2020 से लेके एक जबरदस्त रैली आई अप्रैल 2021 तक, जबरदस्त रैली, इन बिटवीन छोटी छोटी करेक्शन जरूर थी लेकिन कोई मीनिंगफुल बड़ी करेक्शन नहीं थी इतनी बड़ी इंपल्स के बेस पे। 40 से 140 तक का सफर अब जो है एक हेल्दी करेक्शन मैं इसको कहूंगा। अगर आप ओवरऑल इंपल्स को देखो, देखिए आप करेक्शन की मेजरमेंट को ही देख लीजिए। हाँ, ये सारी चीजें जो ये छोटी-छोटी चीजें मैं आपको इंडिविजुअली यहाँ पे एक साथ बता देता हूँ, ये सब मेंबरशिप सीरीज में काफी डिटेल में बताई गई है, आप उसको देख सकते हो, समझ सकते हो। कोई लाखों रुपए की फीस नहीं है, बिल्कुल बेसिक्स के साथ आपको चीजें बताई गई है। ये देखिए, ये अब ये क्या है, ये पूरी की पूरी इंपल्स का हिसाब से करेक्शन है और 38% और 50% के बीच में ये करेक्शन, क्या ये रिजॉल्व हो रही है? फिलहाल जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो लर्निंग मेंबर ने भी यहाँ पे आइडेंटिफाई किया और कमेंट के थ्रू बताया, और वही चीज मैं आपको भी बता रहा हूँ भाई, ब्रेकआउट, ब्रेकआउट बहुत इंपॉर्टेंट और पिछले महीने के हाई को भी क्रॉस यहाँ पे किया गया, जो कि again a big positive thing. अगर मैं आपको इस, इस सिचुएशन में जब से ये महीने के बाद करेक्शन आई, अगर आप देखो एक भी बार उससे पिछले महीने का हाई क्रॉस हुआ है क्या? यहां पे हुआ है, ठीक है। अब सेकंड टाइम ये भी हाई क्रॉस हो गया, तो मतलब अलर्ट, अलर्ट हो जाओ, मौके आपको मिलेंगे। अगर ये करेक्शन यहां से रिजॉल्व होती है तो अब आपका मैक्स लॉस, अगर मंथली टाइम फ्रेम बहुत बड़ा टाइम फ्रेम होता है, जैसे कि हमने यहां पे बात करी थी नाइंटीज के एंट्री के लेवल पे, तो आपका स्टॉप लॉस था ये एरिया, और बढ़िया थर्टी टू फोर्टी परसेंट का रिटर्न आराम से इसने दिया, बल्कि ज्यादा ही दिया। अब ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही है, अब इस स्टॉप लॉस को भी आप और इंप्रोवाइज कर सकते हो छोटे टाइम फ्रेम में जाके, और रन जो है वो इनिशियली तो 140-50 के अराउंड, लेकिन इससे ऊपर जब जाएगा तो टारगेट बहुत दूर है, पिछले हाइज बहुत दूर है। लेकिन हमेशा एक बात याद रखिए, अब मैं इसी को आपको लेके चलता हूँ छोटे टाइम फ्रेम पे। एमएसीडी हम सेंट्रल लाइन से ऊपर आ चुके हैं मंथली टाइम फ्रेम पे, that is a big positive thing. और जो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको कह रहा हूँ कि एक बात याद रखिए, वो स्मार्ट मनी को समझते हैं। लास्ट जो हमारा लेवल था वो इस टाइम पे वीडियो आपके लिए लेके आए थे, और उसके बाद देखिए अमेजिंग, हमने तो यहाँ पे कहा था आपको कि ये 30% तक का टारगेट आप इसको दे सकते हो, जनवरी 16 का ये वीडियो था, लेकिन यहाँ पे कहाँ गया 30% से कहीं काफी ऊपर, ये 93 का प्राइस रेंज है, ये सिचुएशन बन रही थी और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सिचुएशन थी। और अभी के टाइम फ्रेम में तो पुरानी बातें हो गई। देखिए अब की सिचुएशन देखिए, वीकली चार्ट।
वीक एंड हुआ है, क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं आपको क्यों कह रहा हूं पता है, आपको लग रहा होगा ये बहुत दूर भाग गया, अभी नहीं दूर भागा। अभी जो पॉजिटिव बात है, हमको ये जो ये जो चैनल जो हमने यहाँ पे क्रिएट किया, क्योंकि मैं कभी भी एक सिंगल लाइन का फेवर नहीं करता, एक जोन का फेवर करता हूं। देखिए, और बहुत सारे लोग, अब देखिए हम खुद 50 जगह से चीजें सीखते हैं प्राइस एक्शन की, 50 अलग अलग SMART MONEY कॉन्सेप्ट की बात करो, अलग अलग तरीके से वाइकॉफ एक्युमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, वाइकॉफ के डिफरेंट स्कीमेटिक्स हम यहाँ पे पढ़ते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं और साथ के साथ जो सीखा है वो कोशिश करते हैं इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक भी पहुंचाया जाए, तब भी ताकि आप लोग भी आसानी से चीज़ें सीख पाओ। जो हम यहाँ पे लर्न करते हैं तो आपके साथ भी शेयर करने की कोशिश करते हैं। अगर इंप्लीमेंट करके अच्छा दिखता है तो बहुत सारे कोर्सेज करके, बहुत सारी चीज़ें पढ़ के, बुक्स पढ़ के आप लोगों तक चीज़ें लेके आते हैं। अब देखिए ये करेक्शन देख रहे हो आप, अब ये देखिए आप कहोगे यार ये क्लोजिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, कह रहे हो आप। क्लोजिंग ब्रेकआउट वो भी वीक एंड हो चुका है, फ्राइडे खत्म हो चुका है और क्लोजिंग हमको इस चैनल से ऊपर मिली है। मतलब समझ रहे हो इस पार्ट को, ये बहुत बड़ी आपके लिए एक सिग्नल है भाई, तैयार हो जाओ। अब तक क्या था इस चैनल से नीचे, अभी आपके लिए नहीं एक SMART MONEY का एक्टिवेशन। आप देखिए ये SMART MONEY का एक्टिवेशन, ये अगर मैं तसल्ली से अभी छोटे टाइम फ्रेम पे जाऊंगा तो इसके बारे में मैं बात करूंगा। बॉटम कहां तक आया, अब देखिए बॉटम कहां तक आया। अगर आप देखोगे, अगर मैं यहाँ पे देखिए अलग अलग चीज़ें हम बार बार बात करते हैं कि भाई जो है प्रायर रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम करता है। अगर आप तसल्ली से देखो ये क्या है, व्हाट इज दिस, ये एरिया देख रहे हो आप, आप ये तो एग्जैक्टली ऐसा नहीं कि इसने टच कर दिया तो आपने खरीद लिया, इससे पहले भी यहाँ पे टच हुआ था बट वापस ब्रेकआउट हुआ था, चैनल ब्रेक हुआ था, नहीं हुआ था। तसल्ली से वापस ही देखिए हायर लो हायर हाई का स्ट्रक्चर बनता हुआ, बहुत ही बढ़िया। अब अगली जब ये रैली आएगी, अब अगली करेक्शंस आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटी देंगी, या फिर छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आप पिक्चर को और अच्छे से समझ सकते हो थोड़ा सा जूम पैटर्न में। इनिशियल टारगेट्स, और कोशिश होगी भाई अगर ये लेवल पार हो तो डेफिनेटली इन एरियाज में एक करेक्शन या ब्रेकआउट के बाद एक पुल बैक, ये आपके लिए और बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी तैयार कर रहा है। लेकिन ए बी कैपिटल, हाँ भाई कमेंट में दम है आपके, इसीलिए हम आपके लिए ये वीडियो लेके आए हैं। प्राइस एक्शन को देखते हैं, समझते हैं। अब देखिए RSI, RSI again a very important thing. अगर मैं कहूँ एंड्रू कार्डवेल जी के जो आरएसआई कॉन्सेप्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको देखो, आरएसआई का ट्रेंड देखो किस तरीके से, आरएसआई का ट्रेंड आपने पहली बार देखा होगा कि ब्रेक होता हुआ हाई, ये लो पॉइंट, हायर लो, ये ट्रेंड ब्रेक और ऊपर चले जाएगा। जैसे मैंने आपको कहा ये मोमेंटम में भी आ जाएगा, तो ये तब तक क्या होगा, एमएसीडी भी सेंटर लाइन से ऊपर आ जाएगा। अगेन एक कॉन्फिडेंस वाला एरिया आपको मिलेगा। तो देखते हैं, समझते हैं, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे जाते हैं पिक्चर क्या हो गया। लेकिन चीजें स्टार्ट हो चुकी हैं और अब मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट पार्ट डेली टाइम फ्रेम पे बताने की कोशिश करूंगा। देखिए मैं आपको बार बार कहता हूँ वाइकॉफ, वाइकॉफ क्या है, वाइकॉफ स्कीमेटिक की बात करता हूँ मैं, बार बार आपको बात करता हूँ स्प्रिंग की आपको बात करते हैं, रीटेस्ट की आप बात करते हैं। देखिए एक, एक बेस इसने बनाया लो का, फिर कोशिश हुआ हाई, इस अगर पॉइंट को देखा आप, हाई जो रेंज के हाई तक जाने की कोशिश हुआ, फिर रेंज के लो को टच किया, लेकिन स्प्रिंग के फॉर्मेशन में नीचे गया और वापस ही देखिए फिर से वापस, फिर देखिए रीटेस्ट काइंड ऑफ सिनेरियो आपको देखने को मिला फिर से उसी रेंज के लो पे। तो समझ गए आप, बहुत ही बढ़िया। अब देखिए वापस ही ये काइंड ऑफ आप इसको कह सकते हो, देखिए बहुत ही बेहतरीन। अब ये जो कैंडल आज की बनी है ना, जो मेन ट्रिगर पॉइंट था, अभी भी मैं यही समझ रहा था कि अगर यहां से नीचे आ जाए, लेकिन जो आज की कैंडल है, जैसे कि अभी कमेंट उन्होंने किया, तो उसमें मैंने जब आज की कैंडल नोटिस किया, मतलब अब ये स्टॉक जो है रडार में रखने के लिए तैयार हो गया। अब साथ के साथ अब अपर रेंज का जो ब्रेकआउट है, फिर तब तक ये इसको ब्रेक किए करेगा, पुल बैक आपको देखने को मिल सकता है। तो अलग-अलग तरीके की अपॉर्चुनिटी आपके सामने आते हुए दिखेंगी। बट स्मार्ट मनी को समझ गए होंगे आप। अब साथ में एक और इंपॉर्टेंट पार्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, आरएसआई अभी कहाँ पे है जरा ध्यान दीजिए। आरएसआई कभी यहाँ कहाँ, अगर आपने आरएसआई वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा, मेंबरशिप सीरीज में जाके आरएसआई का एंड्रू कार्डवेल जी के कॉन्सेप्ट वाला वीडियो, आरएसआई रेंज शिफ्ट की थ्योरी का वीडियो जरूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट। अभी हम कहाँ हैं, पूरे के पूरे बियरिश टेरिटरी में, डेली टाइम फ्रेम पे। और हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या होता है, बियरिश से बुलिश में जाना और फिर एक कंसोलिडेशन देना या करेक्शन देना, तब हमारे लिए रैली। तो इसीलिए ये स्टॉक अब ट्रैक में आ चुका है। एमएसीडी देख लीजिए, आरएसआई देख लीजिए। तो अब जैसे जैसे ये ब्रेकआउट करेगा तो जो अगला पुल बैक आएगा, चाहे वो यहाँ इसको पार करने के बाद आए, इन एरियाज में आए, वो जो रिजोल्यूशन होगा वो आपके लिए क्या होगी, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो लर्निंग पर्सपेक्टिव से। यहाँ पे हमने आरएसआई देखा, हमने एमएसीडी देखा, हमने ब्रेकआउट देखा, हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, हमने वाइकॉफ की बात करी। और अगर पिछले करेक्शन को देखो, ये देखिए क्या अमेजिंग था कि नहीं था लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी। 89 से सीधे गया 140। अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो कितना परसेंटेज था यहां से देखिए। अब आप मान लो 90 के अराउंड आपने एंटर किया था, 139, 50% से ऊपर तक का रिटर्न इसने आपको दिया, लेकिन आपका लॉस यहाँ पे था, मैक्स लॉस मैं कहूंगा मंथली वीकली के बेसिस पे। और अभी का जो एरिया है, जो मैं कहूंगा कि देखिए बिल्कुल सपोर्ट रेजिस्टेंस ने क्या काम किया, सपोर्ट का काम किया। एक और कॉन्सेप्ट आपके सामने यहाँ पे प्रस्तुत हुआ। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा जरूर लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए और साथ में यही कहूंगा सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, रिस्क को मैनेज करते रहिए और साथ में सिखाते भी रहिए। जो भी आप सीख रहे हो, इंप्लीमेंट करते हो, अच्छा है तो साथ में लोगों को अवेयर कीजिए, लोगों को सिखाइए। And thank you, thank you for watching the video.